हेलो फ्रेंड्स सब्सक्राइब किजिए हमारे इस यूटूब चैनल को और दवाईए इस बेल आइकन को पाईए चैनल से जुड़े लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स नमस्कार वित्रु स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पर जिसका नाव है स्टेडी विद्यपक्तर तो ऐसे लोग जो हमारे चैनल पर नए हैं सबसे पहले उनसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि यहां पर लगातार मिलने वाला है यूपी एसाई बिहार एसाई और आने वाले एक्जाम का प्रेक्टिस सेट मॉडल पेपर और उनसे संबंदित अच्छी से पीडियाफ लगातार तो बित्रों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तो दोस्तों यह सब बाते छोड़ते हैं हम लोग बात करते हैं यूपी तो अगर यह बदलाओ 16-20 नौबर के बीच नहीं किया जाते तो आपका एक्जाम 100% पांच से पत्चीज समबर के बीच नहीं होगा तो अभी इस बात की पासिवल्टी है कि हो सकता है बदलाओ हो सके क्योंकि अभी दस दिन पांच छे दिन है तो अगर होता है बदलाओ तो आपका एक्जाम होगा अगर ऐसा नहीं होता है तो आप यह समझ लिजे कि आपका पांच से पत्चीज समबर के बीच नहीं होगा और आप लोग बार बार इस बात को लेके विल्कुल मुद्दा उच्छालिया मत की नहीं होगा एक्जाम जब होगा तब देना है आपको इस मुलता है धेड़ माहिना मिलता है च्यारी दिन पचाथ मिलता है एकदम बड़ियस के जिए कि यूपी ऐसाी का एकजाम इतना भी आसान नहीं होता कि हर एक आदमी कर जाए लेवेल होता है सब्जेक्ट का लेवेल होता है तो यहां पर जो आप सा स्टेंडर्ड होगी जीएस भी होगी वो थोड़ा सा हार्ड होगी रेजिनिंग थोड़ा सा सही होती है बाकी आपको हिंदी ठीठा की पड़नी है तो आप यह समझ लिए कि एकदम यह ग्रूप डी का एकजाम नहीं जो कोई भी निकाल ले जाएगा तो इसलिए जितना भी नीचे मेरा वाटस अप नमर होगा?